हेलो दोस्तों S.k Electronicks work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? I hope आप बहुत अच्छे होंगे। देखिए दोस्तों, सोल्डरिंग करने के लिए हम ये वाला पेस्ट यूज करते हैं। सभी आपको पता है, कोई थोड़ा अच्छी क्वालिटी का यूज करता है। फिलहाल मैं ये वाला भी यूज करता हूँ, मेरे पास और भी पेस्ट है। अभी दोस्तों क्या होता है, ये हमारा कॉपर और लोहे पे तक पे भी ये सोल्डरिंग हमारा कर देता है। इस तरह का जो सोल्डरिंग पेस्ट आता है, आपने देखा होगा इस तरह का, ठीक है ना। अब इसमें क्या होता है कि एल्यूमिनियम पे सोल्डरिंग करना, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एल्यूमिनियम है, ये एल्यूमिनियम है, आप देख सकते हैं। तो इस पे ये वाला पेस्ट जो है सोल्डरिंग नहीं कर पाता, उसके लिए हम ये वाला सोल्डरिंग पेस्ट लेते हैं। ये मतलब लिक्विड टाइप होता है, Aluminium Soldering Flux, इस तरह का। और इस तरह का भी आता है, कंपनी अलग अलग है, Aluminium Liquid Soldering Flux. अब इसमें एक इसकी काली सच्चाई है जो कि दोस्तों यूट्यूब पे कोई नहीं बताता है, लेकिन अब मैंने इसे यूज किया, उसके बाद मेरे पास जो इतनी बड़ी प्रॉब्लम आई मैं सोच भी नहीं सकता था, तो वो प्रॉब्लम आपको दिखाऊंगा। क्योंकि दोस्तों हर चीज के अंदर एक निगेटिविटी जरूर होती है, पॉजिटिविटी तो हर कोई बताता है स्पॉन्सर्ड वगैरह के चक्कर में पड़ के, लेकिन हम जो है ना वो निगेटिविटी बताते हैं हर चीज में जिसके अंदर निगेटिविटी होगी। तो जैसे आप देख सकते हैं ये वाला वायर है, ये एल्यूमिनियम का। चलिए मैं इसे यहाँ पे स्क्रैच करके दिखाता हूँ आपको, तो मैं साफ साफ दिखाऊंगा। देखिए भाई, ये अलग कर लेता हूँ। चलो ये दिख रहा है आपको, साफ साफ दिख रहा है, ये एल्यूमिनियम है। ये देखिए, ये देख सकते हैं, ये मैंने यहाँ से ये छील लिया। ये मैं इसकी पॉलिश उतार लेता हूँ, अभी निगेटिविटी दिखाऊंगा। और अब प्रॉब्लम देखिए वो क्या आती है, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम, मतलब आपका एक साल दो साल बाद बड़ी प्रॉब्लम खड़ी कर देता है जब आप इस चीज को यूज करके देखिए। ये एल्यूमिनियम है, ठीक है ना, यहाँ पे कोई पॉलिश वॉलिश नहीं है। अब मैं इसको ले लेंगे या इसको ले लेंगे, चल कोई सी भी ले लेता हूँ मैं, ये ले लेता हूँ, ये अभी खुली हुई भी है, और मैं इसको इसके अंदर भिगो लेता हूँ। ये मैंने इसको अंदर इसके अंदर भिगो लिया, आप देख सकते हैं, ठीक है ना, ये देखिए, ठीक है। अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, सोल्डर लूंगा। यहाँ पे मैं सोल्डर ले लेता हूँ और इसको दोस्तों यहाँ से सोल्डर करके देखता हूँ, दिखाता हूँ आपको, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे सोल्डर लेता हूँ, तो हम क्या करेंगे, इस पे सोल्डर करेंगे अभी। ये देखिए, अभी हम यहाँ पे एक मिनट रुको, देख लो आपके सामने वही है। अब मैं इसे यहाँ से सोल्डर करता हूँ, ये देखिए, अभी मैंने सोल्डर कराई है, ये चीज देखिए सोल्डर हो गई। अब मैं आपको इसकी एक सच्चाई बताता हूँ क्या है। जैसे यहाँ पे सोल्डर हो गई ना, तो ये जो है इस पे होता क्या है, यहाँ पे इस देख सकते हैं बिल्कुल ऐसी हो गया सोल्डरिंग, जैसे मतलब कॉपर पे हो गई है, इस तरह से आप देख सकते हैं। मैं पास से देखिए यहाँ पे, ये देखिए, ये देखिए ऐसी होगी, मतलब सोल्डरिंग जैसे कॉपर पे होती है बिल्कुल। ये देखो, अब यहाँ पे एक निगेटिव है पॉइंट है इसके अंदर, सबसे बड़ा पॉइंट है, जो कि मैं इसे थोड़ा सा पहले एक साइड करता हूँ क्योंकि आपको बिल्कुल अच्छे से दिखाऊंगा।
अब ये करता क्या है? देखिए दोस्तों, ये हमारा एल्यूमिनियम को पकड़ता नहीं है कभी भी सोल्डर, ये चीज याद ध्यान रखना मेरी बात को। एल्यूमिनियम कभी भी एल्यूमिनियम को मतलब ये जो हमारा सोल्डर होता है इसको पकड़ता नहीं है। ये काम क्या करता है ये वाला फ्लक्स, इस पे एक ऐसी कोटिंग बना देता है जो कि कॉपर में तब्दील हो जाती है, मतलब जो हमारे इस सोल्डर को जो है पकड़ सके। हमारे इस पे एक ऐसी कोटिंग चढ़ा देती है जो सोल्डर को पकड़ सके और उसके अंदर दोस्तों कुछ दिन बाद, एक साल डेढ़ साल बाद जो है करंट आना जाना बंद हो जाता है। अगर आपने यहाँ पे कुछ इस तरह से सोल्डिंग कर दी, इसके अंदर यहाँ पे इस तरह सोल्डिंग कर दी, ठीक है, तो वो क्या होगा, इस सोल्डिंग के और इस वायर के अंदर ये जो वायर है इसके बीच में एक इतनी बड़ी पतली लेयर है इस इस पेस्ट की, वो क्या होगी एक साल दो साल बाद वो मतलब अपना काम करना इधर से इधर करंट पहुंचाना बंद कर देगी। तो वहां पे मैं चलिए अब आपको देखिए लाइव दिखाता हूँ। जैसे आप ये ये सोल्डर इस पे लग गया, मतलब बढ़िया तरीके से जिस भाई हमें दिख रहा है कि लग गया, तो ये मैं देखिए इसको परत को उतार के दिखाता हूँ आपको। ये देखिए, ये देख सकते हैं, ये देखिए। अब ये मत सोचना कि वैसे खुरचका रहा है, तो ये पूरी परत आ रही है अलग अलग, ये देख सकते हैं पूरी परत आ रही है, ये देख सकते हैं, ये देखिए, ये ये देखो, ये देख सकते हैं आप, ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए, ये देख सकते हैं ना, सोल्डर बिल्कुल अलग, और इसके नीचे देखिए सोल्डर के नीचे अलग से परत है, तब ये ऊपर सोल्डर बना हुआ है। ये देखिए, मैं यहाँ से दिखाता हूँ, ये देखिए, ये देख सकते हैं। तो इसमें होता क्या है, जब अगर हम इस पे सोल्डिंग कर देते हैं ना, और उसके बाद जब हम इस पे अपना लेयर यहाँ पे कॉपर की लेयर चढ़ा देते हैं और सोल्डिंग कर देते हैं, तो वहां पे एल्यूमिनियम और कॉपर की जो सोल्डिंग हो रही है ना, वैसे तो सोल्डर की है सोल्डिंग, लेकिन कॉपर वायर को सोल्ड करेंगे इसके ऊपर, तो उसके बीच में एक ऐसी लेयर बन जाती है जो कि कुछ दिन बाद हमारा करंट ट्रांसफर करना बंद हो जाती है, या एक रेजिस्टेंस का रूप ले लेता है और हमारा जो सर्किट है वो काम करना बंद हो जाता है। तो भाइयों, आप एल्यूमिनियम में इस फ्लक्स को ना यूज करें। हमने पहले एक वीडियो बनाई थी कि ये काम करता है, पर काफी बारीक वायर पे काफी दिन चल जाता है, पर मोटे वायर पे आप इसको यूज ना करें, ठीक है दोस्तों, क्योंकि एडवांस और डिसएडवांटेज दोस्तों हम हर चीज बताते हैं। तो दोस्तों ये आपको साथ किस किस के साथ प्रॉब्लम आई थी, अभी हमने कुछ समय में पहले एक वीडियो बनाई थी उस चीज पे कि एक हमारे पास ड्रीमर से रिपेयर होने के लिए आया था, उसमें इस सोल्डर फ्लक्स का मतलब यूज किया गया था, इस वाले एल्यूमिनियम फ्लक्स का, उसमें एल्यूमिनियम टू कॉपर सोल्डरिंग कर रखी थी और एक डेढ़ साल बाद ही वो वापसी आ गया, उसमें कोई फॉल्ट नहीं था, सिर्फ उसी का फॉल्ट था। उस जॉइंट को दोबारा से अच्छे मतलब एक धूल की तरह उड़ रहा था नो हाथ लगाने पे भी, ये कुछ समय बाद ऐसा हो जाता है, मतलब ये काम करना बंद कर देता है, सोल्डिंग मतलब उसमें लाइन जानी बंद हो जाती है। तो भाई इसे अगर यूज कर रहे हैं तो याद रखें कंप्लेन आनी आनी है, ये गारंटीड है। तो दोस्तों किस किस के साथ ये प्रॉब्लम हो सके मुझे कमेंट में जरूर बताना। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर देना और जो चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करना। Thank you.